नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel YASHMAA study point में स्वागत है। आज हम आपको triangle का पार्ट टू पढ़ाएंगे। जिन्होंने पार्ट वन नहीं देखा है वो हमारे वीडियो में जाए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो को लिंक दे देंगे, उसमें आप जाके पार्ट वन ज़रूर देख लें, ठीक है ना। वैसे अगर पार्ट वन नहीं भी देखेंगे तब भी पार्ट टू समझ में आएगा, क्योंकि थ्योरम बताएंगे फिर उसके बाद क्वेश्चन बताएंगे। तो इस वीडियो में हम आपको कॉन्सेप्ट बताएंगे और साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस कराएंगे, ठीक ना, आसान तरीके से, क्वेश्चन आसान होगा। तो आइए हम थ्योरम पढ़ते हैं। पहले थ्योरम थ्योरम देखते हैं। तो सबसे पहले थ्योरम देखने के लिए हमें लेना पड़ेगा triangle. तो आइए पहले हम एक triangle बना लेते हैं। और ये triangle, ठीक है ना, ये मान लीजिए कोई triangle है, कोई त्रिभुज है, और ये मान लीजिए हम ए है, ये मान लिया हमने ए, ये मान लिया बी और ये मान लिया सी। अब देखिए <clears throat> इस सी को जो है हम आगे बढ़ाते हैं, ये मान लिया हमने सी है, ठीक है ना। अब देखिए अगर मान लीजिए इस सी को हम थोड़ा आगे बढ़ा दें, सी को हमने थोड़ा आगे बढ़ा दिया है, ठीक ना। अब जो है ये एंगल ए सी बी, जो angle A angle A C B है, इससे हमने कोई रेखा खींची, ठीक है, और वो रेखा जो है कोण समद्विभाजक हुआ, यानी ए सी बी का कोण समद्विभाजक खींचा और साथ में ए बी सी का कोण समद्विभाजक खींचा, ठीक है ना। तो ये जहाँ मिलते हैं हम आज उसके बारे में पढ़ेंगे कि वहाँ कितने अंश का कोण बनेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए देखते हैं ये ए सी बी है, तो ये ए सी बी का जो ये है ये कोण समद्विभाजक है। अगर मान लीजिए ए है तो ये भी ए होगा एंगल, ठीक है ना, दोनों बराबर ही होंगे कोण समद्विभाजक। और वैसे ये बी का भी कोण समद्विभाजक है, जहाँ पे ये पॉइंट मान लीजिए डी पे मिलते हैं। मान लीजिए हमने ए बी सी की कोई कोण समद्विभाजक लाइन खींची और वैसे ही ए सी बी की कोई समद्विभाजक लाइन खींची, ठीक, वो किसी बिंदु पर जाके डी पर जाके मिलते, ठीक है। तो हमें ये पता करना है कि डी का कितना मान होगा। तो इस थ्योरम में हम यही जानेंगे कि जब कोई दो एंगल ए बी सी का कोण समद्विभाजक खींचा गया और ए सी बी का कोण समद्विभाजक खींचा जाए, किसी भी दो कोण का समद्विभाजक खींचा जाए, तो वो जिस पॉइंट पर जाके मिलते हैं उस पॉइंट में कितने अंश का कोण बनेगा। तो ये चीज़ हम हमेशा मान लेते हैं। तो देखिए अगर हमें एंगल ए डी सी निकालना हुआ, ठीक है ना, तो ये हमेशा ये ए डी सी जो है ये हमेशा इस मान लीजिए ये थीटा कोण है, ठीक ना, तो इसका आधा होता है, यानी ए डी सी कितना हो जाएगा थीटा बाई टू। हमेशा ये बी ए सी जो कोण है इसका आधा होता है, बी डी सी जो है हमेशा बी ए सी का आधा होगा, यानी हम जो है बी डी सी देखेंगे तो वो किसका आधा होगा, बी डी सी जो है हमेशा बी ए सी का आधा होगा। तो अगर हमको मान लीजिए बी डी सी निकालना हुआ, angle B D C equal to क्या हो जाएगा, angle B A C by two हमेशा। तो थ्योरम क्या बनी कि कोई दो अगर भुजाओं का कोण समद्विभाजक लाइन खींची जाती है तो वो जिस पॉइंट पर मिलेगी जाके वो शेष कोण का आधा होगा, ठीक है ना। तो इसको आप नोट कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ। अब इस, इसी बेस पे हम क्वेश्चंस कुछ करेंगे अभी आगे तो और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। बट ये थ्योरम आपको याद रखनी है कि अगर मान लीजिए एंगल बी ए सी पूछा जाए तो बी डी सी का डबल कर देंगे, ठीक ना, इसका जो है हम डबल कर देंगे। अगर मान लीजिए ये एंगल दिया गया है और ये पूछा गया है तो हम आधा कर देंगे थीटा का। और अगर ये मान लीजिए B angle B D C, जैसे मान लीजिए अगर बी डी सी दे दिया जाए कि ट्वेंटी अंश है, तो बताइए एंगल बी ए सी कितना होगा, तो ये ट्वेंटी का डबल फोर्टी हो जाएगा, ठीक ना। हमेशा ये बात आप याद रखेंगे। आइए अब इस पेज से कुछ क्वेश्चंस करते हैं। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन है कि त्रिभुज ए बी सी में कोण बी का आंतरिक कोण समद्विभाजक तथा एंगल सी का बाह्य कोण समद्विभाजक बिंदु डी पर मिलता है, ठीक है ना। बिंदु कहाँ मिलता है, डी पे मिलता है। यदि बी ए सी, देखिए इसमें ये बी ए सी दिया गया है ना, यदि बी ए सी बराबर सिक्सटी अंश है तो बी डी सी के बी डी सी का मान ज्ञात कीजिए। मैंने क्या कहा, ये जो है बी डी सी जो है बी ए सी का आधा होता है। बी ए सी दिया गया है, बी डी सी पूछा गया, तो हमें क्या कर लेना, सिंपल सा B D C equal to angle B A C by two. तो बी ए सी कितना दिया गया, साठ दिया गया, बाई टू कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी। तो आंसर कितना आ जाएगा, तीस। देखिए इतना अगर आप देखेंगे ऐसे तो बहुत बहुत टफ लगेगा क्वेश्चन देखने में, बट अगर आपको थ्योरम आता है तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है। तो आप क्या सीख गए, बी ए सी दिया गया था और बी डी सी पूछा गया। बस इतना एक बात का सिर्फ ध्यान रखेंगे आप, वो ध्यान ये रखना है कि बी का ये कोण समद्विभाजक हो और सी का भी कोण समद्विभाजक हो। एक ये आंतरिक, मैंने बताया था ना पहले वीडियो में कि बाह्य कोण क्या होता है और आंतरिक कोण क्या होता है। तो सी जो है वो बाह्य कोण है और बी जो है आंतरिक कोण है। कोई सा भी ये फिगर अगर ये मैं लीजिए उल्टा ही बना देता हूँ तब भी कोई दिक्कत नहीं। फिगर अगर मान लीजिए ऐसे बन गया, ऐसे ही बन गया, तब भी कोई दिक्कत नहीं। ये जो होगा कोण हमेशा इसका आधा होगा, ठीक, इसका हमेशा आधा कोण होगा, और ये जो कोण होगा ये इसका हमेशा डबल होता है, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। दिए गए चित्र में कोण ए सी बी का आंतरिक कोण समद्विभाजक, यानी कि <clears throat> ये ए सी बी है, ठीक ना, ये देखिए ए सी बी दिया गया ना, ये ए सी बी है, ए सी बी का कोण समद्विभाजक और एंगल ए का बाह्य कोण समद्विभाजक, ठीक है ना, बाह्य कोण समद्विभाजक बिंदु डी पर मिलते हैं, तो बी डी सी की वैल्यू ज्ञात करना है। तुमको ये बी डी सी की ये वैल्यू आपको ज्ञात करनी है। ये बी ए सी दिया गया है और हमको ज्ञात कर, करना है बी डी सी। वही सिंपल हमने क्या बताया, बी ए सी बराबर एंगल बी डी सी का दो गुना, ठीक। वही अगर उल्टा कर लीजिए, बी डी सी बराबर क्या होगा, एंगल बी ए सी का आधा। तो बी ए सी कितना दिया गया, बी ए सी दिया गया पचपन, तो पचपन का आधा कितना हो जाएगा बटे दो, सत्ताईस दशमलव पाँच, ठीक। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, twenty seven point five angle. अब मैं, मेरे हिसाब से अब आप लोग समझ गए होंगे कि अगर एक आंतरिक समद्विभाजक दिया गया और एक बाह्य कोण समद्विभाजक दिया गया हो तो वो जिस बिंदु पर मिलते हैं वो बाकी शेष जो कोण है उसका आधा होता है, ठीक है। तो ये हो गया है समद्विभाजक, आप लोग को पता चल गया है। तो ये थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर आप अभी दो चार क्वेश्चन अपने से कर लीजिएगा तो ये कभी नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो और आइए चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, तो पिछली बार मैंने क्या बताया था, फर्स्ट पार्ट वन में मैंने बताया था कि एंगल यानी कोण के हिसाब से triangle कितने प्रकार के होते हैं। अब हम इसमें बताएंगे भुजाओं के अनुसार, भुजाओं के अनुसार त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं, त्रिभुज कितने प्रकार होते हैं, ठीक ना। पहला होता है समबाहु त्रिभुज, दूसरा विषमबाहु, पहला ये दूसरा विषमबाहु, और तीसरा क्या होता है समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है। तो आइए अब हम तीनों एक ही फिगर बना के, मतलब एक ही स्लाइड बना के समझ लेंगे कि समबाहु क्या होता है, समद्विबाहु क्या होता है और विषमबाहु क्या होता है। तो चलिए देखते हैं। तो ये समबाहु त्रिभुज, अब समबाहु त्रिभुज क्या प्रॉपर्टी क्या होती है, जिसकी सभी भुजाएं समान हो, सभी भुजाएं समान, भुजाएं समान हो, ठीक है, और प्रत्येक कोण साठ अंश का हो। समबाहु त्रिभुज बहुत बहुत आसान होता है, सभी कोण बराबर होते हैं और सारी भुजाएं भी बराबर होती है, ठीक है ना। और कोण कितने होते हैं, साठ अंश बराबर होंगे, साठ अंश का ही होगा और भुजाएं सारी बराबर होंगी। और ये मान लीजिए समद्विबाहु है, समद्विबाहु का क्या प्रॉपर्टी होती है कि कोई दो भुजाएं बराबर होती है। जैसे मान लीजिए इसमें ये और ये बराबर दिख रही ना, तो समद्विबाहु मतलब देखो नाम से क्या होता है, द्विबाहु, समद्विबाहु मतलब दो भुजाएं जिसकी समान हो वो समद्विबाहु होता है, ठीक। और ये विषमबाहु, विषमबाहु नाम से स्पष्ट स्पष्ट हो रहा है कि कोई भी भुजा समान नहीं होगी, ठीक ना। अगर कोई भुजा समान नहीं होगी तो कोई कोण भी समान नहीं होगा। इसमें समद्विबाहु दो भुजाएं समान है तो दो कोण भी बराबर होंगे। देखिए जो भुजा समान होती है उसके सामने कोण भी बराबर होते हैं, यानी ये मान लीजिए ए है, ये बी है और ये सी है। अगर ए बी बराबर ए सी है तो ए बी के सामने कोण ये है यानी थीटा मान लीजिए, तो ए सी के सामने कोण भी बराबर होगा थीटा, क्योंकि भुजा बराबर है। समान भुजा के सामने वाला कोण भी समान होता है, ठीक है। ये चीज़ आप नोट कर लेंगे। हाँ देखिए, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, प्लीज़ वीडियो पूरा देखें। बहुत बहुत धन्यवाद।